सभी का मेरे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज मैं दिखाऊंगा आपको कि कंडक्टर के बारे में। ये जो कंडक्टर आप देख रहे हैं, ये कंडक्टर, ये Weasel conductor है, ठीक है। ये कंडक्टर L.t लाइन में यूज़ होता है। तो इसमें जो स्ट्रैंड्स होते हैं, स्ट्रैंड्स मतलब कि ये जो वायर, थोड़ा सा जूम करो आप, ये जो वायर आप देख रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें छः एल्युमिनियम के वायर होते हैं। और जो मिडल वाला जो आप देख रहे हैं, ये स्टील का बना होता है। स्टील हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि ये कंडक्टर को मजबूती देता है। ये बीच वाला जो स्टील है, बड़ा वाला, ये इसको मजबूती देखता है, ठीक है। तो इसकी जो करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है वो होती है एक सौ चवालीस, वन फोर्टी फोर एम्पियर। और जो इसका ओवरऑल डाया होता है Weasel conductor का, वो होता है सेवन पॉइंट सेवन एम एम। और इसका जो ब्रेकिंग लोड कैपेसिटी होती है इस कंडक्टर की, वो होती है ग्यारह पॉइंट फिफ्टी फोर किलो न्यूटन, ठीक है। ब्रेकिंग लोड मतलब ये होता है कि आ, कितना लोड हम इस कंडक्टर पे डालेंगे और ये कब टूट जाएगा, ठीक है। तो ये ए सी एस आर conductor है। ए सी एस आर मतलब होता है कि एल्युमिनियम conductor स्टील रेनफोर्स्ड। जो भी, जिस भी कंडक्टर में एल्युमिनियम और स्टील यूज़ होता है उसको हम ए सी एस आर conductor बोलते हैं। तो ये कंडक्टर नॉर्मली Weasel conductor है, आप देख सकते हैं। इसमें टोटल सात स्ट्रैंड्स हैं। स्ट्रैंड्स मतलब हुए वायर्स। इसमें छः वायर एल्युमिनियम के हैं और एक वायर इसका स्टील का है। और जो एक स्ट्रैंड का जो डायमीटर होता है वो होता है two, two point thirty six M M. और जो ओवरऑल एरिया इसका होता है पूरा, जो भी ओवरऑल एरिया इसका होता है Weasel conductor का, वो होता है थर्टी स्क्वायर एम एम, ठीक है। ये कंडक्टर हम यूज़ करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर से, जो भी आउटपुट हम देते हैं, जो भी लाइन हमारे कंज्यूमर तक जाती है, ये कंडक्टर वहीं पे यूज़ होता है। आप देख सकते हैं ये कंडक्टर, ये Weasel conductor है। Sometime we use it in eleven K V also, वहाँ पे ट्रंक टेल का इशू रहता है, बट ये नॉर्मली L.t लाइन के लिए यूज़ होता है। तो एरिया, इस एरिया की बात अगर करें, इसका है एरिया थर्टी स्क्वायर एम एम का इसका टोटल एरिया होता है। और जो डायमीटर होता है Weasel conductor का, पूरे, इस पूरे का डायमीटर होता है seven point seventy seven M M, ठीक है।